नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप हार्दिक को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, खुश रहने का यह मतलब नहीं है कि आपके जीवन में सब कुछ ठीक है। खुश रहने का मतलब यह है कि आपने अपने दुखों से ऊपर उठकर जीना सीख लिया। लहरें जो टकराए उसे तूफान कहते हैं और तूफानों में छा जाए उसे इंसान कहते हैं। जीना आ गया है आपको, जीवन की कला सीख ली आप। और जीवन की कला सीखने के लिए अपने श्वासों के पास आना होगा, अपनी श्वासों की संगीत को सुनना होगा, देना होगा थोड़ा सा समय अपनी श्वासों को। अब श्वासों को समय कैसे दे? यदि गुरु महाराज जी है तो उस ज्ञान को जाने, नहीं तो दाती महाराज आपके साथ है, न मना रहे। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, वृषभ राशि वालों के लिए मई 2022 का महीना कैसा रहेगा, नक्षत्र गणनाओं के आधार पर राशिफल आपके सामने है। वृषभ राशि वालों के लिए माह के प्रारंभ में वृषभ राशि के राशि अधिपति शुक्र अपनी उच्च राशि मीन में स्वराशि बृहस्पति के साथ ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे। 23 मई को शुक्र राहु के साथ मेष राशि बारहवें भाव में संचरण करेंगे। माह के प्रारंभ में सूर्य अपनी उच्च राशि मेष में राहु के साथ चंद्रमा के साथ बारहवें भाव में संचरण कर रहे हैं। 14 मई को सूर्य बुध के साथ वृषभ राशि लगन भाव में आएंगे। 10 मई को बुध वृषभ राशि लगन भाव में वक्री होंगे। मंगलदेव शनिदेव के साथ कुंभ राशि दसम भाव में रहेंगे। 17 मई को मंगलदेव शुक्रदेव बृहस्पति देव के साथ मीन राशि ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे और केतु देव तुला राशि छठे भाव से संचरण करेंगे। ये था वृषभ राशि वालों के लिए ग्रह योगायोग और इसी आधार पर मई 2022 से महीने का ये फलादेश मैंने लिखा है। ये राशिफल आपकी नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल महिलाओं के लिए भी है, पुरुषों के लिए भी है, और बुजुर्गों के लिए भी है और बच्चों, राशिफल सबके लिए है। अब मैं मोटा मोटा वृषभ राशि वालों के लिए बात करूंगा कि कैसा रहेगा मई का महीना। वृषभ राशि वालों के लिए मई का महीना पहले अपेक्षा कर थोड़ा सा राहत भरा रहेगा। व्यवसाय, नौकरी, कामकाज के दृष्टिकोण से माह की पूर्वार्ध हिस्सा फुल ऑफ चैलेंज है, बट कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम का लाभ मन को प्रसन्नता देगा। चैलेंज जरूर है लेकिन लाभ जरूर मिलेगा। मई माह में आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, धन की प्राप्ति होगी, व्यवसाय में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। विद्यार्थियों को शिक्षा के दृष्टिकोण से कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, परंतु तकनीकी क्षेत्र उच्च शिक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों को अच्छी सफलता मिलेगी। इस महीने आर्थिक दृष्टिकोण से भाग्य आपके पक्ष में करवट लेगा, धन संबंधी मसले हल होंगे। पारिवारिक दृष्टिकोण से ये इस महीने आप भाग्यशाली रहेंगे। चलिए अब जानते हैं विस्तार से कि वृषभ राशि वालों के लिए कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, शिक्षा, समाज, परिवार, स्वास्थ्य के हिसाब से मई का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से क्या संकेत रहे और सबसे पहले युवाओं और विद्यार्थियों के लिए कैरियर और शिक्षा पे बात। शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से विद्यार्थियों और युवाओं के लिए मई का महीना पूर्ण लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। ग्यारहवें भाव में उच्च राशि में विराजमान शुक्र स्वराशि बृहस्पति के साथ मीन में संचरण कर रहे हैं और सप्तम पूर्ण दशा से पंचम भाव को देख रहे हैं, तो शिक्षा, कैरियर, खेल और कला के क्षेत्र में बेहतर परिणामों का संकेत नजर आ रहा है। माता पिता, पारिवारिक सदस्यों का सहयोग शिक्षा में मिलेगा। उस शिक्षा के अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से तकनीकी क्षेत्र, computer, mass communication, electronic, multimedia, शोध से जुड़े विद्यार्थियों के लिए समय पूर्णता लाभ का है। जो युवा प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उन्हें परिवार, अभिभावकों और शिक्षकों का पूर्ण सहयोग मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा लाभ मिलेगा। बात करते हैं कामकाज, नौकरी की, कारोबार की, आर्थिक परिस्थितियों की। तो वृषभ राशि वालों के लिए मई के महीने में लाभ भाव में शुक्र और बृहस्पति का शुभ संचरण कामकाज, कारोबार, नौकरी, पैसा टका के लिहाज से अच्छा समय रहेगा। मई का महीना आपको मनोवांछित सफलता प्राप्त कराएगा। पिछली समस्याओं से राहत मिलेगी, मनोबल मजबूत बना रहेगा। कार्य क्षेत्र में आपको कई प्रकार की नई भूमिका और नई जिम्मेदारी मिल सकती है। यह गोचर आपको अत्यंत प्रभावशाली लोगों से मिलने का अवसर भी प्रदान करेगा, जो लंबे तक भविष्य में आपको लाभदायक साबित होंगे। मित्रों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। देश विदेश से यात्राओं का योग, देश विदेश से कारोबारी संबंध बनेंगे। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के व्यवसाय में अच्छा लाभ मिलेगा। देश विदेश से कारोबारी यात्राओं का लाभ भी मिलेगा। साथ ही यदि आप अपने देश से बाहर जाकर कुछ करना चाहते हैं उसके लिए भी आपको अवसर मिलने का संकेत नजर आ रहा है। परंतु कैरियर, कारोबार, नौकरी में लाभ सब कुछ है, लेकिन चैलेंज भी कम नहीं है, चुनौतियों का सामना भी रहेगा। संभव है इस समय व्यवसाय को बढ़ाने के लिए लोन लेने का मन आपका हो सकता है। दसम भाव के स्वामी शनिदेव स्वराशि वो मूल त्रिकोण राशि कुंभ में संचरण करने की वजह से शासन प्रशासन से लाभ मिलेगा। नौकरी में जो लोग कार्यरत हैं उन, उनके लिए एक से अधिक आय स्रोतों का लाभ मिलेगा। यदि आप नौकरी में हैं, चाहे वो सरकारी नौकरी हो चाहे प्राइवेट जॉब हो, आय जो स्रोत है उनमें वृद्धि होगी। कैरियर के दृष्टिकोण से मई का महीना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। परिश्रम का लाभ मिलेगा। सहकर्मी, बॉस, सहयोगी आपके लिए सही साबित होंगे, परंतु बहुत जरूरी है अपने प्रयासों में कमी नहीं आने। कैरियर में गति मिलेगी, कारोबार में सफलता मिलेगी, रोजगार संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, लाभ प्राप्ति के बेहतर मौके प्राप्त होंगे। परंतु बहुत जरूरी, यदि आप नौकरी में हैं तो नौकरी में परिवर्तन नहीं करें। इस मई के महीने में नौकरी को, जॉब को चेंज नहीं करें। वैसे आय के अतिरिक्त साधन उपलब्ध होंगे, पुराना कोई रुका हुआ धन मिलेगा, पुश्तैनी संपत्ति का लाभ मिल सकता है, राजनीतिक वर्चस्व में बढ़ोतरी होगी, मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी, उच्च पदों पर आसीन व्यक्तियों के अच्छे संबंध बनेंगे। आप ज्वेलर हैं, आप टूरिज्म में हैं, आप आर्किटेक्ट हैं, आप इंश्योरेंस की कंपनी में, आप कंप्यूटर में हैं, आईआईटी के हैं, टेक्नोलॉजी से संबंध रखते हैं, या प्रिंट मीडिया या वकालत या न्यायालय या कला या फिल्म इंडस्ट्री, विज्ञापन का क्षेत्र, इस क्षेत्र में आप काम करते हैं या जॉब करते हैं या आपका व्यवसाय है, गोचर गणना सफलता का संकेत दे रही। बस निर्णय क्षमता आपकी मजबूत रखें, आत्मबल को कमजोर नहीं होने दे। इसके साथ ही स्वाभिमान अवश्य होना चाहिए, लेकिन अहंकार और अत्यधिक आत्मविश्वास से आपको बचना चाहिए। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण की बात करते हैं। पारिवारिक और सामाजिक दृष्टिकोण से आपका समय अनुकूल रहेगा। वैवाहिक जीवन में पूर्ण सफलता मिलेगी, शांति का वातावरण रहेगा परिवार में, सामाजिक सरोकार बढ़ेगा और सामाजिक सेवाओं का अवसर भी है। इस समय पारिवारिक दृष्टिकोण से पूर्णतः समय आपके साथ है, परंतु नक्षत्र गणना इस बात का भी संकेत है कि आपको अपने परिवार को साथ लेके चलना होगा। खर्चों पर काबू रखें, कानूनी मसलों में अपने आप को दूर रखना बहुत जरूरी। इस समय शत्रु आपको नुकसान तो नहीं पहुंचा पाएगा, परंतु आपकी जो मानसिक स्थिति है उसमें हलचल पैदा कर सकता है, इसलिए थोड़ा सा सतर्क रहें। हाँ, भाई बहनों के स्वास्थ्य को लेकर आपको समस्या आ सकती है। भाई बहनों के स्वास्थ्य पर के प्रति आपको लापरवाह नहीं रहना है। पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी परेशानी आ सकती है। फिर भी मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अपनों की आवश्यकताओं पर विशेष ध्यान देना होगा। वैवाहिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, पति पत्नी के तालमेल में अनुकूलता रहेगी, फिर भी जीवन साथी से कटुता नहीं आए, इस पर आपको थोड़ा सा काम करना होगा। स्वास्थ्य को लेकर मई के महीने में वृषभ राशि वालों के लिए अच्छा संकेत नहीं है। वृषभ राशि वालों के लिए 10 मई से बुध वक्री होंगे और यह समय पूर्ण सावधानी का संकेत है। किसी भी तरह का संक्रमण परेशानी का कारण बन सकता है। विशेष रूप से blood infection, high BP, low BP को लेकर चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरते। गर्मी का मौसम है, मानसिक तनाव और गर्मी से बचना चाहिए। खान पान पर ध्यान दें, दैनिक दिनचर्या नियमित रखें। विटामिन एफिशिएंसी कमजोर न हो इसके लिए पौष्टिक आहार लें। वैसे ग्यारहवें भाव में बृहस्पति और शुक्र का संचरण स्वास्थ्य संबंधी कष्टों में मुक्ति का प्रबल संकेत दे रहा है, लेकिन प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, क्योंकि छठे भाव का स्वामी शुक्र अपनी उच्च राशि मीन में बृहस्पति के साथ संचरण कर रहे हैं। चिकित्सा का तुरंत लाभ मिलेगा, लेकिन फिर भी सावधान रहना चाहिए। क्या उपाय करें? हर रोज शनिदेव और बृहस्पति देव के बीज मंत्रों का जाप करना अति उत्तम रहेगा। प्रातःकाल नित्य कर्म देव स्नान उपरांत ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः और ओम शम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप नियमित एक महीने करिएगा, कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। हर शनिवार के दिन शनि मंदिर जाएं, शनिदेव के चरणों में तेल अर्पित करें और गुरुवार के दिन गरीब निर्धन किसी स्वागन स्त्री को जरूरतमंद हो उसे पीली वस्तुओं का दान देना भी आपके लिए शुभ रहेगा। ये था वृषभ राशि वालों के लिए मई के महीने में नक्षत्र गणनाओं के आकलन के आधार पर राशिफल और फलादेश। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, मैं आपका अपना हूं, ज्योतिष से प्यार करता हूं और आपके हित के लिए अपने अनुभव के आधार पर यह आंकलन आपके सामने रखता हूं। लेकिन साथियों, कोई दबाव नहीं, कोई विवाद नहीं, कोई तर्क नहीं। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि DaatiMaharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है DaatiMaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें DaatiMaharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि DaatiMaharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।